नमस्कार, यूसीएन के इस विशेष कार्यक्रम में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपका होस्ट NV Sharma. हमारी फिल्म इंडस्ट्री में, जिसको हम बॉलीवुड कहते हैं प्यार से, इसमें न जाने कितने सारे कलाकार आए और गए, लेकिन कुछ एक कलाकार ऐसे होते हैं जो अपनी छाप छोड़ जाते हैं। और मेरे ख्याल से ऐसे बहुत कम लिविंग लेजेंड्स है आज के इस बॉलीवुड इंडस्ट्री में, जो शुरू के छः सात आठ डिकेड्स पहले से अब तक हम हमें सेवाएं देते आ रही है। इन्हीं कलाकारों में से एक कलाकार है सुलोचना जी, जिसके बारे में आज हम बात करेंगे। सुलोचना जी का पूरा नाम है सुलोचना शंकर राव लाटकर, और इनसे आज हम बात करेंगे क्योंकि वो 92 इयर्स की है, वो नागपुर में नहीं है, वो बॉम्बे में रहती है। इस वजह से हम बाय फ़ोन उनसे बात करेंगे। और हमें इस संदर्भ में डॉक्टर उज्ज्वल ठेंगड़ी, जो कि अपने आप में माने जाने नाम है मराठी इंडस्ट्री के, हिंदी इंडस्ट्रीज के, आपको याद होगा वज़ीर फिल्म उनकी क्या सुपर हिट रही है, और न जाने और कितने सारे उनके शोज़ और फिल्म्स जो है उसमें उनका एक प्रकार से इन्वॉल्वमेंट है। उनसे हम बात करेंगे। उनसे इसीलिए बात करें हम क्योंकि ये सुलोचना के रिलेटिव है, मान के चलेंगे उनके फादर मदर के टाइम से ये उनको जानते हैं, इनकी फैमिली उनकी फैमिली उनको जानती है एक दूसरे को, और इनसे हम बात करेंगे और इनके द्वारा हम सुलोचना जी के बारे में बहुत सारी बातें करेंगे। और हो सके तो हम आज के इस इंटरव्यू में उनके, उनके उन्हें कनेक्ट भी करेंगे और कनेक्ट करते हुए उनसे बात करने की कोशिश करेंगे। बहुत बहुत स्वागत है सर आपका। उज्जवल साहब, इसके पहले हम एक इंटरव्यू में मिल चुके हैं और उसमें आपने वज़ीर फिल्म के बारे में बहुत कुछ बताया था हमको, और फिल्म इंडस्ट्री एज सच के बारे में आपने इसको बहुत गहरी तरह से पी लिया है और आप बहुत कुछ नॉलेज रखते हो।
जी। जी।
तो सुलोचना जी के बारे में मैं बता रहा था कि सेवन डिकेड से वो यहाँ पर है फिल्म इंडस्ट्री में, और क्या हमारी उनसे बात हो सकेंगी अगर आप ट्राई करते हो तो, ताकि हम आपके साथ इंटरव्यू के साथ साथ उनके साथ भी बात करते रहेंगे।
ज़रूर ज़रूर ज़रूर, कोशिश तो ज़रूर करेंगे।
जी, it will be a pleasure for these people viewers.
Absolutely absolutely ज़रूर करेंगे।
जी जी जी,
सुलोचना दीदी हमारी दैवत है, हमारा महाराष्ट्र का दैवत है, ये भारत का दैवत बनेगा जब इनको फाल्के अवार्ड मिलेगा, ये मैं कह देता हूँ।
हाँ, हम्म हम्म <laughs> जी। फाल्के अवार्ड्स के बारे में हम आगे बात करेंगे, लेकिन अगर सुलोचना जी कनेक्ट हो जाती है हमारे से तो बहुत अच्छा रहेगा।
ज़रूर, मैं फ़ोन लगाऊँ, बिल्कुल।
जी सर।
हेलो,
नमस्कार उज्जवल जी, कैसे हैं आप?
मैं ठीक हूँ पराग जी, आप कैसे हैं?
बहुत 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 बढ़िया।
अच्छा चलो अच्छा लगा सुनकर। आप।
पराग सुलोचना ताईंशी बोलायचं होतं शर्माजींना. आमचे you C एनचे ते संपूर्ण संपूर्ण ब्रॉडकास्ट बघतात. So would you be able to do it
ज़रूर ज़रूर क्यों नहीं इनफैक्ट सुलोचना दीदी यहीं पे बैठी है तो मैं फ़ोन उन्हीं को देता हूँ।
oh lovely वहीं बैठी।
जी। सर हम बात करना चाहेंगे सुलोचना जी से और if she is online तो और भी अच्छा होगा सर.
हाँ बोलिए उज्ज्वल जी कैसे हैं आप? हाँ मैं ठीक हूँ। शर्मा जी नमस्ते।
Sir it was a pleasure talking to Sulochana ji और साथ साथ में आपको thanks बोलना चाहता हूँ क्योंकि आप इतने बड़े स्टालवर्ट्स हैं आज हमने तो बात की ही की अलावा इसके व्यूअर्स को भी उनके व्यूज़ सुनने को मिले रहे और मिलेंगे। Uh, सबसे पहले मैं जानना चाहता हूँ सर कि इन्होंने करियर अपनी शुरू की 1943 के आसपास में उन्होंने शुरू की करियर और तब से 1999 तक ये बहुत एक्टिव रही फ़िल्मों में चाहे वो मराठी फ़िल्में हो या मराठी या हिंदी फ़िल्में हो इनमें ये एक्टिव रही है।
एब्सोल्यूट
तो उन्होंने एक चाइल्ड आर्टिस्ट के तौर पर उन्होंने शुरुआत की और 1946 में एक वेल वर्स्ड कलाकार के रूप में हमको दिखाई दी। तो उनके करियर के बारे में कुछ ज़रूर बताइए सर।
शर्मा जी मैं ये कहूँगा कि गुरुवर्य भालजी पेंढारकर जो सुलोचना ताई के गुरु थे उन्होंने उनकी करियर शुरुआत की जो कर्ण की फ़िल्म थी महारथी कर्ण वहाँ से शुरुआत।
हाँ। जी हम्म, जी। हम्म, जी।
अब वो उभर कर आई है भारत भर और हिंदी चित्रपट में।
हम्म,
मैं थोड़े से स्टैटिस्टिक देता हूँ आपको।
बिल्कुल सर।
150 के ऊपर मराठी फ़िल्में
हम्म हम्म
250 के ऊपर हिंदी फ़िल्में, कुछ साउथ की भी फ़िल्में,
हम्म, अच्छा।
यानी 400 के ऊपर चली गई है। मेरे ख्याल से 500 तक गई होंगी।
हम्म
इतनी फ़िल्में करने के बाद उस व्यक्ति के बारे में हम लोग जब चर्चा करते सर तो मेरे रोंगटे खड़े हो जाते सर।
हम्म ऑब्वियसली सर हाँ।
एब्सोल्युटली क्योंकि जहाँ से उनकी शुरुआत हुई है वहाँ से लेके आज तक मुझे पता नहीं कि दिलीप साहब, अमिताभ जी बच्चन, आप नाम लीजिए सर, जो बड़े बड़े कलाकार हैं, देवानंद जी, इनके साथ इन्होंने काम किया है।
हम्म
सेवन डेकेड्स ऑलमोस्ट ये डेकेड्स में काम करने के बाद आज वो कलाकार, मैं कहूँगा कि जायंट ऑफ़ जायंट्स कलाकार आज 92 इयर्स की हो गई है सर।
हम्म हम्म
दादा साहेब फाल्के अवार्ड
हम्म।
करीब करीब चवालीस पुरुषों को मिला है
ओके।
और सिर्फ छह औरतों को मिला है, यानी छह औरत कलाकारों को।
बहुत बड़ा डिसअपॉइंटिंग बात है सर ये कि only six women have been recognised for Dada Saheb Phalke award.
Absolutely sir, absolutely.
हाँ।
I think Suchitra Sen ji जो थी, उन्होंने उनका एक रिफ्यूज़ल जो आया था वो शायद उसमें कुछ ये ये चीज़ थी जो उनको खटकी हुई।
हाँ। हम्म। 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 जी।
She was a great artist, no doubt about it. मुझे ये कहना है कि भारतवर्ष में आपको अगर इस देश को, भारत भारतवर्ष को स्त्री प्रधान बनाना है तो शुरुआत यहीं से कीजिए ना सर, क्यों नहीं?
जी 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 हाँ जी। दुख की बात है सर कि जैसे वो उनके टाइम पर उसको रिकॉग्नाइज नहीं करता और फिर कभी किसी पीरियड ऑफ टाइम में उनको रिकॉग्नाइज किया जा रहा है, that's of consequently no value at all.
Absolutely.
जी।
आपने उनकी आवाज़ सुनी, ज्याला आपण मराठीमध्ये खणखणीत आवाज म्हणतो ना, आज भी बुलंद है, एट 92 बुलंद आवाज़ है।
हाँ जी हाँ। हाँ हाँ आज भी एट 92 एट 92 हाँ। जी जी।
और ऐसे कोई किसी के बारे में वो कहना नहीं चाहती, सबके बारे में उसको उनको श्रद्धा है, एक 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 सीमा तक वो मदद करती है।
हम्म। हम्म। हम्म।
आपको एक छोटा सा उदाहरण मैं दे दूं सर।
बिल्कुल।
सुलोचना ताई सेट पे आई थी, सेट पे आई, मेकअप हो गया और प्रदीप करके एक स्पॉट थे, स्पॉट दादा थे हमारे, तो वो स्पॉट दादा को पूछने कहाँ है प्रदीप, प्रदीप भाई कहाँ गए?
हम्म। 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 हम्म हम्म।
तो बोले कि उनकी बेटी की तबीयत ठीक नहीं है।
हम्म।
उसके बाद अरे क्या हुआ, जरा फ़ोन लगाओ। तो डायरेक्टर साहब के पास गई, हाथ जोड़े, बोले मेरे को दो मिनट बात करने दीजिए, मुझे पता है शॉट तैयार है फिर भी। और उनसे बात की कि मैं आऊँ वहाँ पे, कुछ भेजूँ।
हम्म। हम्म।
ये सुलोचना ताई थी।
हम्म।
ये मैंने स्वयं, मैंने खुद अनुभव किया इसका।
हम्म हम्म
मुझे कहना यह है, ये इंसानियत इस इंडस्ट्री में बहुत कम जगह मिलती है सर।
हम्म। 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 जी। इससे पहले कि हम आगे बढ़े सर मैं सुलोचना जी से बात करना चाहूँगा वापस और ये उनसे पूछना चाहूँगा कि उनके इस सेवन डिकेड करियर में, मैडम मैं आपसे बात कर रहा हूँ, क्या आ, आप सेटिस्फाइड हो अपने करियर से कि ऐसी कोई इच्छा रह गई कि हमको ये रोल भी करना था या वो रोल भी करना था?
अहिल्याबाई होलकर और झांसी की रानी, ये दो रोल करने का अवसर नहीं मिला।
सर इन्होंने जो कही अभी बात हमसे कि उनको या तो फिर अहिल्याबाई होलकर का रोल करना था वगैरह, तो that shows her hunger for different type of roles या बाद में उनके करियर के बारे में वो लोग इतनी कॉन्शियस थी।
जी बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
जी।
उनको झांसी की रानी का भी रोल करना था, जो रह गया वो रह गया, रह गया, रह गया।
हाँ, झांसी का रोल भी हाँ। हम्म, हम्म, ऐसे हर कलाकार के साथ होता है, but she sounds to be more sincere when she sing कि भाई सब तो किया है लेकिन ये दोनों करना रह गया बिल्कुल। uh, इन्होंने और निरूपा रॉय जी ने इन दोनों ने मदरहुड को एपिटोमाइज किया है।
वेरी ट्रू वेरी
जी जी। लेकिन क्या ऐसा हो सकता है कि हम उनसे बात करके जानेंगे कि और किसी किस्म के रोल को अगर उनको ऑफ़र किया गया रहता? फॉर एग्जांपल आपका एक धर्मांतर एक फ़िल्म है उसमें आपने उनको एक नेगेटिव रोल ऑफ़र किया था तो उसके बारे में हम बात करेंगे जी।
ज़रूर बात कीजिए।
मैडम मैं जानना चाहता हूँ कि आपने अनेक किस्म के रोल्स किए हैं और अनेक किस्म के रोल्स में आपने खूब तालियाँ भी बटोरी है और बहुत नाम कमाया आपने। कोई एक ऐसा रोल जो उज्जवल ठेंगड़ी साहब आपको ऑफ़र करने वाले थे धर्मांतर में लेकिन आपने उस नेगेटिव रोल को रिजेक्ट कर दिया तो क्या वजह थी कि आपने नेगेटिव रोल को रिजेक्ट कर दिया? Because एक एक्टर एक्टर है उनको किसी भी सांचे में डाल दो वो निकल के आते हैं। अच्छा।
नहीं, लोग मुझे ऐसे रोल में पसंद नहीं करते।
सर कई सारे आ, फ़िल्मों में जो हमने देखा है कि जैसे अमिताभ बच्चन हो देवानंद साहब हो राजेश खन्ना हो सुनील दत्त हो ये उनके करीब करीब हर पिक्चर में रहा करती थी। तो कुछ ऐसे इक्वेशंस बनते सर केमिस्ट्री जमती इस वजह से होते या फिर बाद में she is a versatile actor वो उनको आप किसी भी एक्टर के साथ जोड़ दो तो वो खिल के आएँगे ऊपर।
शर्मा जी मैं एक बात आपसे कहूँगा कि मेन थिंग वाज हर स्वभाव उनका स्वभाव। इतनी अफेक्शनेट थी बहुत अफेक्शनेट यानी अभी भी है। अभी भी आप जाएँगे तो आप उनके साथ बात करेंगे तो आपको पता चलेगा पहले पूछेंगे आप कैसे हैं? चाय पियोगे कॉफ़ी पियोगे? यहाँ से शुरुआत होती है। जैसे नब्बे साल की उम्र में इनके यहाँ अमिताभ बच्चन जी के साथ लता जी नहीं आई थी। लता दीदी ने मेरे ख्याल से हृदयनाथ मंगेशकर को भेजा था। आशुतोष गोवारीकर प्रसिद्ध डायरेक्टर वो खुद आए थे।
सचिन तेंदुलकर।
सचिन तेंदुलकर आए थे। अभी आप आप सोचिए ये दिग्गज कलाकार स्पोर्ट्समैन ये आकर उनके करीब खड़े हो जाते हैं।
राइट
उससे ज़्यादा मैं नहीं समझता कि किसी को इतना महत्व दिया गया है आज तक। इसका एक ही कारण है ह्यूमैनिटी बहुत ही बहुत ही ज़्यादा।
अभी भी आपने स्पॉट बॉय का भी एग्जांपल बताया।
बिल्कुल वो एक एग्ज़ाम्पल और एक बताता हूँ हमारे माता जी का प्रपंच चित्रपट में सुलोचना दीदी को बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड मिला।
जी जी।
ये पहला महाराष्ट्र राज्य चित्रपट महोत्सव था पहला 1964 ये मिलने के बाद उसी समय मेरे माता जी को जो नागपुर की है तो उनको बेस्ट सपोर्टिंग एक्ट्रेस मिली कुसुम देशपांडे।
अच्छा। हाँ।
सुबह साढ़े आठ बजे
हाँ।
सुलोचना ताई हमारे घर में थी।
हाँ। हम्म।
छः बजे न्यूज़पेपर में न्यूज़ आई और साढ़े आठ बजे हमारे घर में थी।
हाँ। हम्म।
उसी समय श्री रामचंद्र जिनको हम अन्ना कहते थे वो आ गए।
जी जी हाँ।
तो श्री रामचंद्र ने पूछा भी आप यहाँ क्या कर रही? आपको तो अवार्ड मिला है लोग वहाँ खड़े हैं।
हाँ। हम्म।
तो बोलते जिस औरत की दोनों आँखें गई हुई है और उसने बेस्ट सपोर्टिंग एक्ट्रेस का अवार्ड लिया है तो उस औरत को मैं कम से कम नमस्कार करके कहूँ कि बहुत बढ़िया
हाँ हाँ। अवार्ड दिया। राइट
ये ह्यूमैनिटी है।
और उनकी बातों से भी ये बातें झलकती सर। मतलब the way she speaks जिसमें सॉफ्टनेस है हम्बलनेस है ह्यूमिलिटी है विनम्रता है सब कुछ है और that speaks volumes again ji sir awards की बात हम कर रहे थे और अवार्ड्स के बारे में पूछना चाहता आपसे कि उनको चित्रभूषण अवार्ड मिला है महाराष्ट्र भूषण अवार्ड मिला है लाइफ टाइम अचीवमेंट मिला है फ़िल्म फेयर अवार्ड और पद्मश्री जैसे महान अवार्ड्स के वो हकदार है और मिला भी उनको। लेकिन कहीं ना कहीं एक आर्टिस्ट को खासकर अगर बॉलीवुड की बात करें हम तो एक दादा साहेब फाल्के अवार्ड अगर उनके कबर्ड में होता तो ज़्यादा अच्छा रहता। लेकिन क्यों वंचित रह गए सर आपके हिसाब से क्योंकि आप इतने क्लोज कांटेक्ट में उनके।
सर इस क्यों का आंसर तो मेरे पास नहीं है। <laughs> लेकिन मैं एक चीज़ कहूँगा कि करीब करीब 66 institutions government and other public institutions ने इनका सत्कार किया है।
जी।
बहुत बड़े सत्कार इनके हो गए। गवर्नमेंट अवार्ड्स इनको मिली है। साथ साथ मैं ये कहूँगा कि each and every president including Rajendra Prasad ji
The first president
first president of India Radhakrishnan ji V V Giri ji
हाँ। गिरी Giri साहब हाँ।
R K Narayanan Shri Zakir Hussain.
हाँ।
आप किसी भी प्रेसिडेंट का नाम लीजिए सर इन्होंने इनका सत्कार किया है दिल्ली में बुलाकर।
ये अपने आप में इतना बड़ा ऑनर है सर कि all presidents except the current president इन्होंने इनका सत्कार किया बहुत बड़ी बात है। जी।
सर इस, इसीलिए तो हम कह रहे हैं कि फाल्के अवार्ड अगर मिला ये प्रेसिडेंट साहब ये भी उनका सत्कार करेंगे।
हाँ। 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 जी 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 एक अवार्ड मिल जाएगा।
एक अवार्ड मिलना।
जी। अवार्ड का इतना महत्व नहीं सर जितना उनके रिकॉग्निशन उनके टैलेंट का रिकॉग्निशन है। और इसी सिलसिले में मैं सुलोचना जी से फिर एक बात पूछना चाहूँगा कि मैडम आप अपने आप में एक इंस्टीट्यूट हो आप अपने आप में एक आइकॉन हो सिंबल हो और फिर बाद में आपको आप एक रोल मॉडल हो। लेकिन बावजूद इसके आपको ऐसा कहीं लगता कि कोई ऐसे एक्टर्स या एक्ट्रेस है जो आपके पसंदीदा एक्टर या एक्ट्रेस है या फिर बाद में आप किसको उन नज़रों से देखते हो कि ये भी वर्थ गिविंग अवार्ड्स है?
शबाना जी और Madhuri Dixit।
Thank you sir sir again I need to thank you because आपके कारण ये सारी बातें हो रही है और हमने जिनको देखा नहीं इन पर्सन उनसे आज बात भी हो रही है। मैं जानना चाहता हूँ सर आपसे कि अवार्ड्स तो उनको तो बहुत मिलते हैं वगैरह, लेकिन फेस वैल्यू अगर उनकी देखा तो फिर बाद में इतना ग्रेट है, एक प्रेजेंस है उनका फ़िल्म में, भले वो एक छोटे रोल्स करती होंगे या कुछ भी the role length is not important the role quality is important क्या बोलेंगे आप?
सर इसकी मेरे ख्याल से वजह थी, कारण था उनके गुरु भालजी, जिनको हमने भी देखा है हमारे पिताजी के ज़रिए, जो प्रभात फ़िल्म में थे। ये उनके गुरु का, गुरु की एक शिक्षा थी कि रोल रोल को महत्व दो, उस कैरेक्टर को महत्व दो, वो अपने आप उभर आएगा।
राइट
अब मेरा कहना ये है कि मैंने उनको नेगेटिव रोल दिया और उन्होंने रिफ्यूज़ किया।
हाँ।
आपने तो सुना क्या कह रही थी कि वो
जी जी। because वो कह रही थी कि लोग मुझे इस रोल में पसंद नहीं करेंगे।
करेक्ट,
मतलब ये कलाकार की खूबसूरती है कि उनको अपने लिमिटेशंस मालूम है, उनको अपने बैरियर्स मालूम है और उस हिसाब से वो रोल को प्ले करती है।
एब्सोल्युटली एब्सोल्युटली। यानी ये समझना खुद के बारे में बहुत कम लोग समझते हैं कि मुझे वो लक्ष्मण रेखा क्रॉस करनी नहीं चाहिए।
हाँ। जी हाँ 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 हाँ। जी।
हालांकि मुझे ऐसा नहीं लगता कि मैं रोल ऑफर करूं और वो आएगी नहीं, लेकिन मैंने जब सुना कि मुझे बता के बोली कि भाई प्लीज़,
हाँ। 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 राइट
उतना ही काफ़ी था मैं।
हाँ हाँ। वो भी रिफ्यूज भी तो बड़े हम्बल तरीके से किए उन्होंने।
बिल्कुल बिल्कुल, वो घर पे बुला के <laughs> ऐसा भी नहीं घर पे बुला के बोल रही है चाय पी।
जी। हाँ। जी। आज आजकल इस टाइप के ह्यूमन बीइंग्स बनने बंद हो गए सर मेरे ख्याल से, जिस अंदाज में आप बता रहे हैं उनके बारे में। मैडम मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूँ कि आ, ऐसे तो बहुत सारे आर्टिस्ट जो है वो बॉम्बे की ओर रुख करते हैं और बाद में अपना करियर ढूंढते। It is not all that glamorous जैसे दिखता है हमको पर्दे पर। पर्दे के पीछे जो स्ट्रगल है वो सब लोग जानते हैं कि क्या है। आ, आप मॉडर्न डे आर्टिस्ट को क्या एडवाइस देना चाहोगे मैडम?
श्रद्धा और परिश्रम से कोई भी काम करे सफलता मिलेगी।
Ji. Thank you madam, thank you, thank you, well said, well said. Sir again coming back to you, एक आर्टिस्ट को आप जब परखते हो तो उनमें क्या क्या क्वालिटीज आप देखते हो अपार्ट फ्रॉम एक्टिंग?
सर मैं कहूँगा कि इंसानियत नंबर वन है, ये पहली बात।
जी।
मैं इसका एक उदाहरण छोटा सा दे दूं आपको।
हम्म,
1962 वॉर के बाद चाइना का अगेंस्ट हमारी वॉर हुई थी, उसके बाद सुलोचना दीदी
हम्म।
जवानों को मिलने गई थी।
Right
She was the very first artist from the industry who went और उन्होंने जाके सचमुच उनको उनको उनके बारे में पूछा, जाके डॉक्टरों से पूछा।
film industry हम्म।
ये मैं कहना चाहूँगा।
हम्म
यही चीज़ 1965 वॉर के बाद भी हुई।
हम्म।
और जब शास्त्री जी ने कहा था कि आज देश को पैसे की ज़रूरत है वगैरह वगैरह तो मैं आपको छोटी सी बात बता दूँ।
ज़रूरत है। हाँ। बिल्कुल।
उन्होंने अपना पूर्ण जितना संपूर्ण उनके पास सोना था वो गोल्ड
हम्म। हम्म।
अर्पण किया सर
सिपाहियों।
सिपाही।
हम्म।
इससे बढ़िया क्या चाहिए बताइए, इससे बढ़िया इंसानियत क्या हो सकती है?
हम्म हम्म
इंसानियत एक दफ़े आपके रग में आ जाए ना सर।
हम्म। सर that to एक लेडी गोल्ड ऑफ़र कर रही है। That is something very very rare incredible है सर ये बात है।
एब्सोल्युटली एब्सोल्युटली एब्सोल्युटली।
जी जी जी।
तो ये एक ये एक इंसानियत मैं कहूँगा। हाँ। और दूसरी के बाद दूसरे आर्टिस्ट को बताना, उसको बढ़ावा देना, बढ़ावा देना, इस प्रकार का बढ़ावा मैंने अनुभव कर चुका हूँ कि मेरा पहला फर्स्ट फर्स्ट ड्रामा उस वो देखने के लिए आई थी।
हम्म। हम्म
मैंने ऐसे ही फ़ोन करके बोला था अगर आ सकती है तो आ जाइए, तो आ गई। माइमिंग था पूरा, नो प्रॉपर्टीज।
हम्म हम्म
महाराष्ट्र राज्य चित्र नाट्य महोत्सव,
हाँ।
वो सब देखकर हैरान हो गई। माइमिंग है, प्रॉपर्टी नहीं है। चद्दर झटकना है तो ऐसा करके झटकना है, ये करके आ रही है चद्दर नीचे, तो विदाउट प्रॉप्स करना।
हम्म हाँ। हम्म विदाउट प्रॉप्स करना ये।
हाँ। उन्होंने सभी आर्टिस्ट को हमारे जो थे उनको इतना इतनी मान्यता दी है कि बोले आ जाओ मेरे को सबके सबके साथ एक फ़ोटो लेने दो, मैं ये जतन करूँगी।
हाँ। हम्म हम्म हम्म
पहली बार मैंने ज़िंदगी में देखा। ये कला का सच्चा आविष्कार है सर, ये कहूँगा।
हम्म राइट सुलोचना जी फिर हम आपसे मुखातिब होना चाहेंगे। आपके हम कुछ स्टिल फ़ोटोज़ देख रहे थे उज्जवल ठेंगड़ी सर, सर के सौजन्य से जिसमें लता मंगेशकर जी अमिताभ बच्चन तो आपके पैर छू रहे अलावा इसके सचिन तेंदुलकर आपके पीछे खड़े हैं आशुतोष गोवारिकर से भी आपकी मुलाकातें हुई है। तो क्या मैसेज देना चाहोगे आप खासकर लता मंगेशकर और सचिन तेंदुलकर साहब के बारे में जो कि भारत रत्न है और बाकी जो दिग्गज कलाकार हैं अमिताभ बच्चन या आशुतोष गोवारिकर साहब इनके बारे में आप क्या बताना चाहोगे?
इन लोगों का कार्य बहुत बड़ा है।
नई पीढ़ी इनको आदर्श माने और आगे बढ़े।
जी। सर अगेन ये ह्यूमिलिटी उनकी नज़र आती है साफ उनकी बातों में and we wish that she lives a healthy long life again. एक बात पूछनी थी सर आपकी पर्सनल लाइफ के बारे में ज़रा जानना उनसे अच्छा नहीं रहेगा इसलिए आपसे पूछ रहा हूँ मैं कि when did she marry उनके फैमिली में कौन मेंबर्स हैं एंड ऑल that.
1940 में मेरे ख्याल से उनकी शादी हुई थी और मैं तो पैदा भी नहीं हुआ था लेकिन फिर भी हमारे पिताजी कहते हैं कि हमारे पिताजी पिताजी को भैया ही कहते तो 1940 में उनकी शादी हुई थी।
जी। <laughs> हाँ। हाँ।
उनको एक बेटी है जिसका नाम है कांचन।
हाँ। हम्म,
और वो पत्नी थी कांचन जी पत्नी थी पत्नी यानी है पत्नी थी डॉक्टर काशीनाथ घाणेकर जो बहुत बड़े artist हो Known actor great actor उनकी पत्नी थी।
जी। हाँ। The well known actor sir. अच्छा।
यानी पत्नी काशीनाथ जी दामाद हो ये दामाद।
मतलब काशीनाथ घाणेकर जी इनके जवाई हो गए। जी जी।
तो ये इनकी छोटी सी ऐसी फैमिली है और साथ साथ उनकी बहन भी थी जो गुजर गई।
हम्म।
तो बाकी जो लोग हैं इनके भीतर भीतर ये सब बिल्कुल बसे हुए हैं।
राइट राइट हाँ।
हमारे पहचान वाले भी है काफ़ी यंग है ये लोग।
हाँ हाँ। जी।
एक पराग असगावकर करके ये है इनका दामाद है या जिनसे बात की मैंने हाँ।
जिनसे अभी आपने बात जी।
उनकी पत्नी है इरावती करके वो एक है। तो ये लोग बस जुड़े हुए हैं उनके साथ बैठे हुए हैं।
हाँ हाँ।
ये बड़ा अच्छा लगता है।
एंड हाँ, उनका लक अच्छा है कि ऐसे महान कलाकार कैसे जुड़े हुए sir. Ji. Time again to talk to Sulochana ji. Madam एक बात पूछना चाहता हूँ, आज के पॉलिटिक्स में बहुत सारी बातें उछलती रहती है, कुछ होता है, नरेंद्र मोदी साहब के बारे में भी बहुत सारी बातें होती है, गुड बैड सब कुछ, ये तो स्वाभाविक है एक पॉलिटिकल लीडर के बारे में बोलना। uh, नरेंद्र मोदी जी के लिए आपका क्या संदेश रहेगा मैडम?
मोदी जी के कार्य में उनको सफलता मिले, ऐसा मैं उन्हें आशीर्वाद देती हूँ।
जी जी सर, ये जब बात करती है, आशीर्वाद की बात करती है, तो ऐसा लगता है एक माँ अपने बेटे को ब्लेस कर रही है, मतलब वो फीलिंग उनके दिल में है, इस वजह से वो शब्दों के माध्यम से निकलता है।
ये जब नब्बे साल की हो गई थी
हाँ।
तो हमारे आदरणीय पंत प्रधान नरेंद्र मोदी जी ने इनको एक खत लिखा था
हम्म।
बधाई दी थी साथ साथ फ़ोन भी आया था उनका। सर इसीलिए तो मैं कह रहा हूँ कि ये सब लोग पवार साहब किस मिनिस्टर ने इनके बारे में मिनिस्ट्री को लिखा नहीं ये बताइए।
हम्म। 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 हम्म।
दास मुंशी जी ने जब थे वो उन्होंने लिखा है।
हम्म। हम्म। हम्म।
शरद पवार जी ने लिखा है, एक नहीं तीन लेटर्स।
हम्म।
विलासराव देशमुख जी ने लिखा है,
हम्म।
बाला साहेब ठाकरे ने लिखा है, ये मैं कहूँगा।
हम्म। हम्म।
इन सब लोगों ने इंफॉर्मेशन ब्रॉडकास्टिंग मिनिस्ट्री को लिखा था कि इस कलाकार को किसी भी प्रकार से आप फाल्के अवार्ड दें, and she deserves it.
हम्म। हम्म। जी।
It is unfortunate.
But what is preventing these authorities आप आपके हिसाब से because you know the film industry in and out.
मैं तो ऊपर देख रहा हूँ थोड़ी देर के लिए, कहाँ है भाई तू? तो दूसरी बात मैं ये कहूँगा कि कहीं ऐसा ना हो, मैं जावड़ेकर जी से भी कह रहा हूँ, हमारे मंत्री हैं, और पंतप्रधान नरेंद्र मोदी जी से भी हाथ जोड़ के विनती कर रहा हूँ, क्या ऐसा ना हो कि इलेक्शन बंगाल में है, इलेक्शन तमिलनाडु में है, इलेक्शन केरला में है, आसाम में है, तो इसके लिए कहीं अवार्ड उस तरफ झुक न जाए।
केरला में, आसाम में, it goes on.
2019 और 2020 के अवार्ड्स अभी तक दिए गए।
Ji, let's not mix culture and politics.
Yes, definitely, definitely it should be, because I am yet to see, मैंने आज तक इस समय तक इतनी दिग्गज कलाकार, आप नॉर्थ ईस्ट से लेके साउथ से लेके नॉर्थ तक जाइए, वेस्ट तक जाइए, कहीं पर भी नहीं है सर।
Culture culture है। ji. हाँ।
तो हमारा हाथ जोड़ के हमारी विनती है सर इनको कि अब रुकिएगा नहीं। She is 92 years old sir, please.
Yes, time now to get up and correct your mistakes. ये आप कहना।
Absolutely. And if they are, if, if you call that as a mistake, then it's a grave mistake, sir.
हाँ। हाँ हाँ।
मैं तो कहूँगा, क्योंकि ये ज़रूरी नहीं है
हम्म। हम्म।
कि कुछ हालात बिगड़ जाए और फिर करें ना सर।
हम्म।
सत्यजीत रे आए थे,
हम्म।
उन्होंने देखने के बाद जो मिले, जो महाराष्ट्र भूषण अवार्ड मिला था तभी की बात है, तब सत्यजीत रे जी आए और उन्होंने कहा था कि मेरे फिल्म में एक भूमिका आप कर लीजिए,
हम्म। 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 हम्म हम्म। इतने बड़े डायरेक्टर्स।
आप सोच लीजिए इससे ज़्यादा क्या चाहिए।
जी जी। हर जगह रिकॉग्निशन है सर, लेकिन दुर्भाग्य से जहाँ होना चाहिए रिकॉग्निशन वहाँ से नहीं हो रहा है।
तो अभी वो सर ये किस किस्म का दुर्भाग्य है मुझे बताइए सर।
जी।
इसको दुर्भाग्य, इस दुर्भाग्य को भाग्य में बदलना ये हमारा और आपका कर्तव्य है और करेंगे।
हाँ, कर्तव्य जी। Agreed with you sir. जी जी जी। मैडम, हमने सुना कि लता मंगेशकर जी आपकी सबसे फेवरेट सिंगर है, तो मैं जानना चाहता हूँ कि आप भी गाती हो क्या?
नहीं, मुझे गाना नहीं आता।
जी जी। Thank you for that candid admission madam.
सर जैसे एक्टर्स है एक्ट्रेसेस है सिंगर्स है इन सब के अपने अपने एक रोल मॉडल्स वगैरह होते हैं। आपने कहा कि ललिता पवार जी या फिर बाद में कामिनी कौशल जी या फिर अचला सचदेव जी ये सब उनके साथ काम किए हुए। उस ज़माने में I am talking about forty three fifty या फिफ्टीज़ के डिकेट्स में कोई एक्टिंग स्कूल्स या फिर फ़िल्म इंस्टीट्यूट्स ऐसे कुछ नहीं थे। But how did these people pick up those final nuances about acting
Sir, I feel personally I I have not attended any school, nothing of that sort. Although I don't belong to that particular era. But मैंने कहना का ये है कि आपण मराठीमध्ये त्याला उपजत म्हणतो की ये this is the inner soul that is the inner soul like Prithviraj Kapoor ji Durga Khote ji.
right हाँ।
इनको अगर आप देखेंगे यानी मुझे ये लग रहा है कि it is impossible to believe Mughal Azam में। सच जायंट ये कहाँ सीखे थे सर?
जी।
ये कहाँ सीखे थे? मैं मेरे ख्याल से तो कोई जो जो स्टॉलवर्ट्स थे वो कहीं सीखे नहीं। यस अभी इंस्टीट्यूशन से लोग आ रहे हैं टेक्निक बदल रहा है हो सकता है हर एक चीज़ बदल रही है लेकिन जिसके पास ओरिजिनल है you can't hide sir
right
बिल्कुल हाइड नहीं कर सकते। और वो उभर के आएगा ही आएगा। यानी इसके लिए कुछ करना नहीं पड़ता सर।
हाँ बट सबसे इनक्रेडिबल बात यह sir whenever you are given a role offered a role और बाद में उस रोल को पहले तो आप एक्सेप्ट करते हो या नहीं तो जैसे आपके नेगेटिव रोल को उन्होंने एक्सेप्ट नहीं किया because she knew her limitations लेकिन जो भी रोल उन्होंने एक्सेप्ट किया there were a variety of roles which he has played and निभाया उन्होंने। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट है कि to get under the skin of the character is more important so that you can portray a very true picture of that character
very true मैं एक छोटी सी बात और एक आपको बता दूँ कि स्क्रीन पे जब वो रोती थी ना तो
हाँ। ग्लिसरीन नहीं होता था।
मैं मैंने ये देखा है अनुभव किया है कि जैसे वो रोने लगती थी और चोक हो जाती थी अपने आप में मैं और मेरे पिताजी बैठे हुए थे
हाँ। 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 हाँ।
आजू बाजू के लोग
हम्म।
they started giving the reaction and एंड वो नेचुरल ऑडियंस से लेना जब आप वहाँ पे मौजूद नहीं हो स्क्रीन पे हो you not live like theatre पे नहीं हो वो मैं कहना चाहता हूँ वो जो है इनके पास वो मेरे ख्याल से किसी के पास
reactions obviously sir natural आता है। आना। हाँ। हम्म hmm hmm हाँ। हाँ। ग्रेट हाँ। ये गॉड गिफ्टेड ही है सर प्योर गॉड गिफ्टेड है ये सर।
नहीं। गॉड एब्सोल्युटली
जी जी। मैडम सर बता रहे थे कि चाइना वॉर के बाद आप लोगों ने जाके सोल्जर से बल्कि पर्टिकुलरली आपने सोल्जर्स के साथ मुलाकात की और अपना जो भी गोल्ड दागिना जो भी है वो सब आपने उनको ऑफ़र कर दिया है। तो आर्म फोर्सेस के बारे में या फार्मर्स के बारे में जो कि आजकल करंट टॉपिक्स है तो इसके बारे में आपके क्या विचार है मैडम?
जय जवान, जय किसान।
जी।
हर भारतीयों को उनका आदर और सम्मान करना चाहिए।
Sir an incredible lady sir to sum up क्या बोलेंगे आप?
उन्होंने कहा कि जय जवान जय किसान,
हाँ।
शास्त्री जी का नारा था, वो उन्होंने रिपीट किया।
हाँ। जी।
हमको तो वहाँ लेके ही, लेकिन साथ साथ इस सरकार को भी बताएँगे कि कृपा करके
हाँ। हम्म हम्म
मेरे लिए
हम्म
ये किसानों का और जवानों का ख्याल रखिएगा,
हम्म हम्म हम्म
और ख्याल रखने वाले आप ही मुखिया हैं मोदी जी, ये कहना चाहती हूँ।
हम्म जी। जी। Madam we wish you a very healthy long life and successful life तो आपका था ही। आ, हम सबका जो एक दुआएं निकलेंगी आपके लिए वो रहेंगे कि यू बी ब्लेस्ड ऑलवेज, और उम्मीद करते हैं कि आप भी हम जैसे लोगों को आशीर्वाद दोगे और आपके शरण में रखेंगे। Sir, to sum up Sulochana ji in a single frame.
एक ध्रुव तारा मैं कहूँगा, जो अटल है, अढल है और सबके लिए कुछ संदेशा देता है कि मैं अटल हूँ।
Right right हाँ जी।
That's all I say.
Thank you very much sir, it was a pleasure talking to you and I thank you again क्योंकि आपकी वजह से हमें इतने बड़ी स्टालवर्ट के साथ बात करने का मौका मिला। Thank you, pleasure as usual talking to you. Thank you very thank you.
Pleasure is mine, sir. Thank you very much.